आज तो आप सीखने की शुरुआत कर रहे हो, लेकिन चार पांच साल बाद जब आप बहुत सारा पैसा कमा लोगे ना, ट्रस्ट मी, आप पीछे मुड़ के देखोगे और खुद को थैंक यू बोलोगे कि आपने इस वीडियो से अपनी ट्रेडिंग और technical analysis को सीखने की शुरुआत की। और मुझे पता है इस वीडियो के बाद भी आप बहुत सारे technical analysis वाले वीडियोस देखने वाले हो, लेकिन ट्रस्ट मी, इस वीडियो को अगर आपने पूरा देखा और उसके बाद आप कितने भी कोर्सेज करो, कितने भी technical analysis वाले वीडियोस देखो, ये वीडियो में मैं जो बोलने वाला हूं ना वो कुछ इतना हटके है और इतना काम का है कि आप कितने भी वीडियोस आगे देखो, ये वीडियो आपको बार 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 याद आने वाला है। तो सोच लो, ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया तो मैं हमेशा के लिए आपके दिमाग में बैठ जाऊंगा। और अगर आप ऐसा नहीं चाहते हो तो जल्दी से इस वीडियो को बंद कर दो और चले जाओ, क्योंकि ये वीडियो पूरा देख लिया तब तो जो मैं बोल रहा हूं वो होगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं pranjal kamra. आज फिनोलॉजी में ना हम मदद करने वाले हैं Traders की, क्योंकि बहुत सारे यंग लोग इस मार्केट में आते हैं बहुत उम्मीदों से कि घर वालों की कुछ मदद हो जाए, मेरे पास पॉकेट मनी आ जाए, एजुकेशन लोन पे हो जाए, जॉब अच्छी नहीं है तो सेकंड इनकम हो जाए। बहुत उम्मीदों से लोग ट्रेडिंग की शुरुआत करते हैं और बहुत आत्मविश्वास के साथ शुरुआत करते हैं कि भले ही बाकियों का मुनाफा हो रहा हो या ना हो रहा हो, मैं बहुत सारे कोर्सेज करूंगा, वीडियोस देखूंगा, बुक्स भी पढ़ूंगा, जो बन सकता है करूंगा, लेकिन मैं इस मार्केट से पैसा कमाऊंगा। और इस मार्केट से पैसा कमाने में उन्हें उम्मीद देता है technical analysis, क्योंकि ये बहुत सिंपल है। ये प्रॉमिस करता है कि आप प्राइस मूवमेंट्स देखो, चार्ट देखो, जिससे आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। ये सिंपल है, जल्दी सीखा जा सकता है, कोई बहुत ज्यादा एजुकेशनल रिक्वायरमेंट जरूरत नहीं है, कोई पर्टिकुलर बैकग्राउंड होने की जरूरत नहीं है, हर कोई इससे एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर हो सकता है। ये technical analysis प्रॉमिस करता है, इसलिए बहुत सारे यंग लोग इसे सीखना चाहते हैं। तो चलो ना, आज करते हैं आपकी मदद, सिखाते हैं आपको technical analysis. अब सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं जिसपे मैंने बहुत वीडियोस बनाए हैं, शेयर मार्केट और इन्वेस्टिंग। लेकिन इन्वेस्टिंग कब काम आती है? जब आप पांच साल, दस साल, पंद्रह साल इन्वेस्ट करके भूल सकते हो। लेकिन सबके पास उतना टाइम नहीं होता है ना, उनको आज पैसा चाहिए, जरूरत तो आज है। पांच साल बाद पैसा कंपाउंड होके मिले, दस साल बाद मिले, तब का तब देखेंगे, तब तो मेरी सैलरी भी बढ़ जाएगी। पैसे की जरूरत मुझे आज है। वहां पे ट्रेडिंग और Traders हमें कहते हैं कि वो हमारी मदद कर सकते हैं। तो मैंने भी काफी स्टडी किया, इतने लोग बोलते हैं, हर कोई बोलता है, तो सब पागल हैं क्या? तो मैं उसको डिनाई करता रहूं, इससे अच्छा आप सबके सामने आऊं और साइंटिफिकली आज हम डिस्कस करते हैं ट्रेडिंग और technical analysis की।
अब जब भी हम ट्रेडिंग की बात करते हैं ना, हमें लगता है कि हमें technical analysis सीखना जरूरी है क्योंकि उसी से Traders पैसा कमाते हैं। तो इन्वेस्टर्स पैसा फंडामेंटल एनालिसिस से कमाते हैं और Traders पैसा technical analysis से कमाते हैं। अगर आपको technical analysis नहीं आता तो आप ट्रेडिंग नहीं कर सकते। इस बात पे हम बाद में आएंगे। अभी हम मान लेते हैं कि ट्रेडिंग के लिए technical analysis आना पूरी तरीके से जरूरी है। तो technical analysis अगर जरूरी है तो चलो समझते हैं क्या होता है। Technical analysis ये बोलता है कि आप शेयर का, फ्यूचर ऑप्शन का, कमोडिटी का, इन सब का प्राइस, फ्यूचर प्राइस प्रिडिक्ट कर सकते हो उसके करंट प्राइस ट्रेंड के हिसाब से। यानी पिछले पांच दिन में प्राइस का ट्रेंड क्या है, पिछले दस दिन में क्या है, पिछले पंद्रह दिन में क्या है, क्या उसने नए लोज बनाए हैं प्राइस ने या न्यूअर हाईज बनाए हैं, प्राइस बेसिकली ऊपर की तरफ जा रहा है इन जनरल या नीचे की तरफ जा रहा है, और ऊपर जाते समय उसे कितना रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ रहा है, यानी ऊपर वो बहुत जल्दी से बहुत ज्यादा जा रहा है या धीरे धीरे करके, या फिर कभी ऊपर जाता है फिर नीचे आता है फिर ऊपर जाता है। तो अगर ऐसा है तो रेजिस्टेंस है, वरना नहीं है। तो ये कुछ फैक्टर्स से बेसिकली पिछले कुछ दिनों का चार्ट देख के कि प्राइस किस तरीके से ऊपर नीचे हुआ है, मैं ये प्रिडिक्ट कर सकता हूं कि आगे इस शेयर का प्राइस क्या होने वाला है या उस कमोडिटी का प्राइस क्या होने वाला है। पास्ट और प्रेजेंट चार्ट से फ्यूचर प्राइस प्रिडिक्ट करने की कोशिश करना, यह है technical analysis. अब ये ट्रेंड बताने के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स भी आते हैं कि वो सिग्नल दे देते हैं कई बार कि ऐसा ऐसा हुआ है, 52 डे मूविंग एवरेज ब्रेक हुआ है, 200 डे मूविंग एवरेज ब्रेक हुआ है, तो आपको अलर्ट्स आ जाते हैं कि अब ये शेयर अप ट्रेंड में है, इसमें इन्वेस्ट कर लो। और इस तरीके के बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं, उससे भी दस गुना ज़्यादा कोर्सेज आते हैं, बड़े महंगे कोर्सेज आते हैं यार। मैंने कुछ कोर्सेज देखे कुछ वेबसाइट्स पे पचास हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार के कोर्सेज जो आपको technical analysis सिखा रहे हैं। तो यार पचास, साठ, अस्सी हज़ार की चीज़, बड़ी उसमें सीक्रेट स्ट्रैटेजीज होती हैं, ये तो सच में बहुत काम करती होगी ना, और बहुत प्रॉफिटेबल होती होगी, बहुत प्रॉफिटेबल। फिर मुझे लगा अगर ये इतनी प्रॉफिटेबल है तो इंडिया के अमीर लोगों की लिस्ट में कोई भी टेक्निकल एनालिस्ट क्यों नहीं है? मुकेश अंबानी को देखो बिजनेसमैन है, अदानी को देखो बिजनेसमैन है, रतन टाटा को देखो बिजनेसमैन है। ये सारे जो इंडिया की रिचेस्ट लिस्ट में होते हैं वो या तो बिजनेसमैन होते हैं, राकेश झुनझुनवाला जैसे इन्वेस्टर भी होते हैं, पर ये technical analysis करने वाला कोई इंडिया की या दुनिया की रिचेस्ट लिस्ट में कोई क्यों नहीं होता? कुछ गड़बड़ है ना। मैंने बहुत सारे technical analysis से ये सवाल किया, उनकी रीजनिंग समझने की कोशिश की, घंटों बर्बाद किए उनके ये वीडियोस देखने में, और कुछ चीजें कॉमन निकल के आई। एक, डायलॉग बाजी, बहुत ज्यादा डायलॉग बाजी। पता है कैसे कैसे डायलॉग्स? Bhav Bhagwan Che, और ना हम यंगस्टर्स कई बार डायलॉग बाजी से बड़े इंप्रेस हो जाते हैं। मैं भी हो जाता हूं, आप भी हो जाते हैं। ये हमें पता होना जरूरी है। Bhav Bhagwan Che, हम इंप्रेस किसी ने बोल दिया। एक वो शो आया था, उसमें वो मेन कैरेक्टर बोलता है Risk hai toh Ishq hai।
Risk hai toh Ishq hai.
क्या सेंस है इस बात का भाई, क्या सेंस है इस बात का? हम सब फ्लैट, क्या डायलॉग है भाई, क्या सेंस है? Risk hai toh Ishq, क्या सेंस है? कोई सेंस है इस बात का? नहीं। लेकिन हम यंगस्टर्स एकदम से इंप्रेस हो जाते हैं। तीसरा, ऐसे ही वो एक सलमान खान की मूवी थी, Ek baar jo maine commitment kardi uske baad तो मैं खुद की भी नहीं सुनता।
commitment कर दी, उसके बाद तो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता।
क्या सेंस क्या है? कुछ, कुछ हुआ आपकी जिंदगी में? इसको बोल बोल के हर जगह हम बोलते फिरेंगे और कुछ हमारी जिंदगी में बदलता नहीं है। तो ये technical analysis वाले वीडियोस में बहुत ज्यादा दिखा डायलॉग बाजी, Bhav Bhagwan Che, भाव बोल रहा है ना आपको, भाव बोल रहा है खरीद लो, भाव से बढ़ के कुछ नहीं होता। अच्छा, भाव से बढ़ के कुछ नहीं होता, क्योंकि technical analysis तो यही बोल रहा है कि जो प्राइस मूवमेंट है उसको मानो, प्राइस मूवमेंट से बड़ा भगवान कोई नहीं है Stock Market में। Technical analysis ये बोलता है। तो Bhav Bhagwan Che, जिंदगी में कोई भी और चीज हम इस प्रिंसिपल पे खरीदेंगे क्या? Bhav Bhagwan Che, ये मेरा फोन 5 लाख में लोगे क्या? Bhav Bhagwan Che नहीं ना। हम कोई भी चीज दुनिया में Bhav Bhagwan Che मान के नहीं खरीदते यार। हम जूते जिस भाव में मिल रहे हैं उस भाव में नहीं खरीदते, हम बार्गेन करते हैं, हम दूसरी दुकान जाते हैं, महंगा लगता है तो टीवी हो, वॉशिंग मशीन हो, घर हो, कुछ भी हो, भाव को भगवान मान के हम कुछ भी नहीं खरीदते। तो ये technical analysis पे अचानक से कहां से आ जाता है कि Bhav Bhagwan Che और उसके बेसिस पे हम चीजें खरीदने लग जाएं। सारी दुनिया को technical analysis दिन रात Youtube पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे, ईमेल पे, वेबसाइट्स पे, ना जाने कहां कहां करोड़ों रुपए, लाखों रुपए, हजारों रुपए लेके सिखाया जाता है। रिजल्ट, रिजल्ट जानना चाहते हो? अभी अभी सेबी ने एक डेटा जारी किया, क्लोज टू 90% Traders लॉस में है इंडिया में। उसके कुछ समय पहले जीरोधा ने एक डेटा, अ, रिलीज किया था, 90% से ज्यादा उनके यूजर्स भी लॉस में है। तो इतना अगर technical analysis काम करता है तो हर 10 में से 9 इंसान लॉस में क्यों है? इनसे ये सवाल कौन करेगा? दूसरा, अगर मैं चार्ट देख के पैसे कमा सकता हूं तो मैं Youtube पे क्यों आऊंगा, मैं इंस्टाग्राम पे क्यों आऊंगा, मैं अपने प्रॉफिट वाले स्क्रीनशॉट डाल डाल के बकरे फंसाने की कोशिश क्यों करूंगा, मैं क्यों इतनी मेहनत करूंगा, मैं क्यों वीडियोस बनाऊंगा? मैं चार्ट देखूंगा और पैसे से पैसा कमाऊंगा। मैं आपका पैसा भी मुझे मिल जाए फीस के रूप में, 50,000 के कोर्स के रूप में, ये कोशिश मैं क्यों करूंगा?
सोचो, आपको चार्ट देख के पैसा कमाने का तरीका आ गया, ये तो जादू है ना, चार्ट आपको बता देगा, आपने तो सीख लिया है, सीक्रेट कोर्स कर लिया है। अब आप चार्ट देखोगे और आपको पता चल जाएगा कि ये शेयर कहां जाने वाला है। तो ये तो हवा से पैसे बनाने जैसा है, आप हाथ में ऐसे ऐसे कुछ करो जादू और पैसा टपकेगा। तो अगर आपको वो जादू आता कि आप हाथ मलो और पैसा बरसे, तो आप YouTube पे लोगों को सिखा रहे होते क्या कि कैसे हाथ घिसना है? नहीं, आप बैठ के हाथ घिसते रहते और पैसे कमाते रहते। तो अगर किसी को चार्ट देख के प्राइस मूवमेंट प्रिडिक्ट करना आता है कि ये शेयर ऊपर जाएगा या नीचे, उसे YouTube पे तो होना ही नहीं चाहिए, उसे किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे होना नहीं चाहिए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे ना तो हम जैसे लोगों को होना चाहिए जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करते हैं, जो शेयर को लेके बैठे रहते हैं चार चार साल, पाँच पाँच साल, छः छः साल, तब जाके वो शेयर बढ़ता है। तब तक आपको आपके खर्चे चलाने हैं, कंपनी है तो सैलरीज बांटनी है, तो इसलिए यूट्यूब पे आना पड़ता है। थोड़ी बहुत ऐड से कमाई हो जाती है, उससे शेयर मार्केट में फिर से शेयर लेके पाँच साल भूल जाते हैं। हम जैसे लोगों को होना चाहिए यूट्यूब पे, पर ये technical analysis वालों को यूट्यूब करने की ज़रूरत क्यों पड़ जाती है? सॉफ्टवेयर लोगों को बेचने की ज़रूरत क्यों पड़ जाती है? रोज़ कमाओ ना यार, सौ रुपये से भी शुरू करोगे, रोज़ दस परसेंट कमाओगे तो महीनों में, कुछ महीनों में देश के सबसे अमीर आदमी हो जाओगे अगर रोज़ कमा रहे हो तो। तो मुझे समझ में नहीं आता लोग फिर ये जो बोलते हैं और ये कैसे आ पाते हैं। ये एक तरफ बोलते हैं स्क्रीनशॉट्स डाल के, आज मेरा दस लाख का फायदा हुआ, आज मेरा बीस लाख का फायदा हुआ, तीस लाख का फायदा हुआ। तो जब इतना फायदा तुझे रोज हो रहा है भाई, तो डाल क्यों रहा है? अंबानी लाखों करोड़ रुपए साल के कमाते हैं, वो रोज स्क्रीनशॉट डालते हैं क्या आज मैंने पांच करोड़ रुपए कमाए, आज मैंने पचास करोड़ रुपए कमाए? नहीं, वो कमा रहे हैं ना, उनको डालने की क्या जरूरत है? कोई भी बंदा अगर अपने प्रॉफिट्स, अपने स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया में डाल रहा है कि उसने इतना पैसा कमाया, मतलब वो आपको फंसाने के लिए डाल रहा है। पर यार अब सवाल आएगा, वो तो लाइव करके दिखाते हैं, हमने लाइव देखा है उनके वीडियो में, लाइव ट्रेडिंग, पैसा कमाते हुए उनको लाइव। चलिए ये भी बताता हूं। देखिए, मैंने आपको कुछ कंसेप्ट सिखाया कि जब 200 डे मूविंग एवरेज क्रॉस हो जाए और ऐसा ऐसा कैंडलस्टिक पैटर्न दिखे तो मतलब शेयर ऊपर जाएगा। अब चलो, ये शेयर है जिसमें 200 डे मूविंग एवरेज पार हुआ है और जो पैटर्न मैंने बोला था वो दिख रहा है। अब मैं आपको इसमें लाइव ट्रेड करके दिखाता हूं। अभी खरीदता हूं, देखना एक घंटे बाद ये शेयर ऊपर जाएगा। हो गया एक घंटा, यार ये शेयर तो नीचे जा रहा है। आ, एडिटर भाई एक काम कर, डिलीट कर दे, फिर से बनाते हैं कल, हो सकता है कल ये ट्रिक चल जाए।
अब अगले दिन सेम एक घंटा पहले मैंने वो शेयर खरीदा, अब अगले दिन भी वो शेयर गिर गया, ऊपर नहीं गया, तो एडिटर भाई फिर से आज की क्लिप फिर डिलीट, तीसरे दिन ट्राई कर लेंगे, किसी दिन तो शेयर ऊपर जाएगा ना। मैं वीडियो का एग्जाम्पल डालूंगा ही उस दिन का जिस दिन मेरा ये कंसेप्ट चल जाए। और ये रंग की टी शर्ट मेरे पास तीन चार है, मैं हर दिन यही रंग की टी शर्ट पहन के वीडियो बनाऊंगा। तो ये सारी चीज़ें करना, बेवकूफ़ बनाना, ये सब बहुत आसान है, किसी के भी बहकावे में आने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये सोचना है सिंपल, हमेशा अगर इसके पास इतना रामबाण तरीका है तो ये मुझे क्यों बता रहा है। सच बता रहा हूं, मेरे पास अगर इतना हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ तरीका होता रोज पैसे से पैसा बनाने का, ना मैं यूट्यूब पे होता, ना मैं फिनोलॉजी चला रहा होता, ना मैं कुछ मेहनत कर रहा होता, मैं क्यों करता ये सब। अब जब भी ना technical analysis पे सवाल उठाओ तो बहुत सारे लोगों का ईगो हर्ट हो जाता है और वो आ जाते हैं डिफेंस में कि कैसे बहुत सारे Traders ने भी बहुत सारा पैसा कमाया है, ट्रेडिंग से भी पैसा कमाया जा सकता है। उनको हमें ये बताना है कि सारे Traders technical analysis से ही पैसा नहीं कमाते। सिर्फ technical analysis एक तरीका नहीं है ट्रेडिंग से पैसा कमाने का। ट्रेडिंग बेसिकली जिस तरह प्रॉपर्टी की ट्रेडिंग होती है, दाल की ट्रेडिंग होती है, दुनिया में किसी भी चीज़ की ट्रेडिंग होती है, आप किसी चीज़ को कम भाव में खरीदते हो इस विश्वास के साथ कि इसका भाव बढ़ेगा और मैं इसको आगे ज़्यादा भाव पे दे पाऊंगा। तो दुनिया में जब ट्रेडिंग होती है किसी और चीज़ की तो technical analysis अवेलेबल नहीं है। ज़मीन के सौदे करने में प्राइस charts नहीं होते, technical analysis नहीं होता। जब Stock Market में भी ज़्यादातर सक्सेसफुल Traders जब ट्रेड करते हैं तो वो अपनी इकोनॉमिक्स की अंडरस्टैंडिंग को, ह्यूमन साइकोलॉजी की अंडरस्टैंडिंग को, बिहेवियरल साइंस को, बहुत सारे अलग डिसिप्लिन्स की नॉलेज को यूज करके ट्रेड करते हैं। charts देख के ट्रेड करना और उसके बेसिस पे लगातार पैसे कमाते रहना, मैंने ऐसा तो किसी को नहीं देखा। बहुत सारे इन्वेस्टर्स भी इनफैक्ट ट्रेडिंग करते हैं, बस इन्वेस्टर्स उसे आर्बिट्राज कहते हैं। कुछ सिंपल एग्जांपल्स दूं जब इन्वेस्टर्स भी ट्रेडिंग करते हैं, बहुत सिंपल एग्जांपल्स हैं। कई इन्वेस्टर्स तो रेगुलरली ट्रेड भी करते हैं, वो technical analysis नहीं करते हैं, लेकिन सिंपल एग्जांपल्स कुछ, जैसे मान लो कोई कंपनी है जिसका मार्केट कैप है सौ करोड़ का, अब उसके पचहत्तर परसेंट शेयर्स एक और उसकी ओनर कंपनी है, प्रमोटर कंपनी है, उसके पास है। फिर से समझते हैं, एक कंपनी है कंपनी ए, जिसके टोटल शेयर्स की वैल्यू है सौ करोड़ रुपए, वो सौ करोड़ की कंपनी है। उसके पचहत्तर परसेंट शेयर्स एक कंपनी बी के पास है।
यानी कंपनी बी की मिनिमम वैल्यू 75 करोड़ तो है ना, क्योंकि उसके पास 75 करोड़ रुपए के तो शेयर्स हैं कंपनी ए के। अब मान लो मुझे कंपनी बी मिल रही है 20 करोड़ में और मुझे पता है इसके पास 75% शेयर है कंपनी ए के, जिसकी टोटल वैल्यू 100 करोड़ है, यानी कंपनी बी के इन्वेस्टमेंट्स की वैल्यू 75 करोड़ है और ये पूरी कंपनी मुझे मिल रही है 20 करोड़ में। तो मैं कंपनी बी में इन्वेस्ट कर लूंगा कि जरूर इसका कुछ दिनों में शेयर प्राइस बढ़ेगा और वो 60, 70, 75 करोड़ के आसपास आएगा। अब थोड़े दिन में मार्केट को भी ये दिखता है कि अरे हाँ यार 75 करोड़ की इन्वेस्टमेंट है इस कंपनी के पास और ये 20 करोड़ में मिल रही है, और उसका शेयर डबल हो जाता है और मैं उसको बेच के निकल जाता हूं। तो मैंने भी ट्रेडिंग की, लेकिन technical analysis के बेसिस पे नहीं की। तो Traders बहुत तरीकों से ट्रेडिंग करते हैं। हर सक्सेसफुल ट्रेडर का एग्जाम्पल देके ये नहीं बोला जा सकता कि technical analysis काम करता है। लास्टली जरा सोचो, रतन टाटा, आदि गोदरेज, मुकेश अंबानी, दुनिया के स्मार्टेस्ट माइंड्स में से कुछ लोग, ये आज भी कोई स्टील प्लांट खोल रहा है, कोई फाइबर ऑप्टिक्स बिछा रहा है, दिन रात रियल बिजनेसेस करते हैं, मेहनत करते हैं पैसा कमाने के लिए। अगर technical analysis से चार्ट देख के प्राइस प्रेडिक्ट करके पैसा कमाया जाता ना, तो ये लोग 10-10 साल तक अपना मोबाइल का नेटवर्क नहीं सुधार रहे होते। लाखों करोड़ों का कर्जा लेके, हजारों लाखों लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे के, दुनिया भर से झगड़े करके, लीगल हैसल्स करके, इतना स्ट्रगल कोई नहीं करना चाहता है। सब टीवी स्क्रीन के आगे बैठते और इनके पास तो बहुत पैसा है ना, ये दुनिया के बेस्ट सॉफ्टवेयर खरीदते, बेस्ट कोर्सेज करते, बेस्ट कोर्स कराने वाले को ही एम्प्लॉय कर लेते और बोलते ये रहे 100 करोड़ रुपए, इसको डबल करके दे। ये लोग इतनी मेहनत नहीं कर रहे होते। अब इसमें एक जवाब ये आता है कि भाई वो लोग एंटरप्रेन्योर है। एक एंटरप्रेन्योर में और एक ट्रेडर में फर्क होता है, फर्क होता है, लेकिन एक एंटरप्रेन्योर हमेशा पैसे का सही यूज भी जानता है। अगर उसे पता है ना कि 100 का 200 एक दिन में या एक महीने में या एक साल में हो सकता है technical analysis के जरिए, तो वो पागल नहीं है कि वो अपना पैसा दूसरी चीज़ों में लगाएगा। एक एंटरप्रेन्योर हमेशा जानता है अपने पैसे के बेस्ट यूज़ को। पैसे से पैसा बनाना एक एंटरप्रेन्योर का कोर स्किल होता है। तो दुनिया में कोई भी सक्सेसफुल, दुनिया के बिगेस्ट सक्सेसफुल लोगों में से कोई भी घर बैठ के technical analysis से पैसा नहीं कमा रहा। वो लोग भी ए आई एफ्स में पैसा लगाते हैं, वेंचर कैपिटल फंड्स में पैसा लगाते हैं, हेज फंड्स में पैसा लगाते हैं, म्यूचुअल फंड्स में पैसा लगाते हैं। जिस तरह हम और आप सेंसिबली इन्वेस्ट करके अपने वेल्थ को सेव करते हैं, कंपाउंड करते हैं, वो लोग भी उसी तरह पैसे को सेव, इन्वेस्ट और कंपाउंड करते हैं।
एफ एंड ओ में गैम्बलिंग वो भी नहीं करते। अगर उससे पैसा बन सकता तो वो बना लिए होते, वो हमसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है। ये वीडियो बनाने के पीछे मेरा मोटिव सिर्फ एक था, यार बहुत सारे यंग लोग इस मार्केट में आते हैं, बहुत सारी उम्मीदों से आते हैं, गलत चीज़ों में फंस के लॉसेस करके अपने पेरेंट्स से कई बार पैसा लेके आते हैं, कई बार उधार मांग के दोस्तों से, रिलेटिव से पैसा लेके आते हैं और इन चक्करों में फंस के सब कुछ गवा देते हैं। कभी किसी ने सुसाइड किया तो क्या पता किया भी होगा, कोई डिप्रेशन में आया तो कौन है ये सबका जिम्मेदार? हम में से कुछ लोग अपने लालच के लिए मिस सेलिंग करते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, तो इसके खिलाफ आवाज़ तो उठानी पड़ेगी ना। और डराने के लिए क्या होता है, ट्रोलिंग हो जाएगी, बहुत सारे कमेंट्स आ जाएंगे। ये सबसे मुझे डर लगता होता तो कितने सारे वीडियोस मैंने नहीं बनाए होते। बट इंपॉर्टेंट ये है कि सही चीज़ करते रहो और जो नए लोग आ रहे हैं मैं उम्मीद करता हूं कि वो इस वीडियो को देखें और गलत डायरेक्शन में जाने से बचें। तो अगर आपके आसपास भी कुछ लोग ऐसे हैं जो Stock Market के बारे में बात करते हैं या शुरू करने वाले हैं तो प्लीज़ उन्हें ये वीडियो भेजिएगा। जिस भी ग्रुप में यंगस्टर्स हैं, कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, हाई स्कूल स्टूडेंट्स हैं, वहाँ इस वीडियो को भेजिएगा। आप अगर कोई ट्यूशन ग्रुप में हैं, कोई स्पोर्ट्स वाले ग्रुप में हैं जहाँ स्टॉक्स के डिस्कशन होते हैं, वहाँ इस वीडियो को भेजिएगा। ट्रस्ट मी, बहुत लोगों की ज़िंदगी ख़राब होने से आप बचाएंगे इस वीडियो को ज़्यादा लोगों तक शेयर करके। This is pranjal kamra signing off. Bye bye.